मैनपाट surguja जिले के मुख्यालय Ambikapur से 75 किलोमीटर दूरी पर है। इसे छत्तीसगढ़ का शिमला भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ का प्राकृतिक सौंदर्य, समुद्र तल से ऊंचाई, रमणीय स्थल व ठंड के दिनों में बर्फबारी शिमला होने का एहसास कराती है। मैनपाट की खूबसूरती देखना हो तो फिर ठंड या बारिश के दिनों में यहाँ आइए। इन दिनों यहाँ का प्राकृतिक सौंदर्य चरम पर रहता है। गर्मी में भी यहाँ का तापमान काफ़ी कम रहता है, इसलिए यहाँ हर मौसम में सैलानी आते हैं। मैनपाट विंध्य पर्वतमाला पर स्थित है, जिसकी समुद्र सतह से ऊंचाई 3781 फीट है। इसकी लंबाई 28 किलोमीटर और चौड़ाई 10 से 13 किलोमीटर है। प्राकृतिक संपदा से भरपूर यह एक बेहद सुंदर स्थान है। मैनपाट से ही रिहंद एवं मांड नदी का उद्गम हुआ है। यहाँ के प्रमुख दर्शनीय स्थल है सरभंजा जलप्रपात या टाइगर पॉइंट। यहाँ पर एक बहुत बड़ा वाटरफॉल है। चारों तरफ पहाड़ियों से घिरा यह स्थान पर्यटकों की पहली पसंद है। यहाँ जलप्रपात के नीचे वाली जगह तक जाया जा सकता है। स्थानीय लोग बताते हैं कि टाइगर पॉइंट पर शेर पानी पीने आता था। fish point, यहाँ भी बेहद खूबसूरत झरना व दो वाटरफॉल है। प्राकृतिक सौंदर्य से भरपूर इस बेहद खूबसूरत जगह पर धाराओं में तैरती विभिन्न प्रजाति की रंगीन मछलियाँ आपका मन मोह लेती हैं। मेहता पॉइंट मैनपाट से लगभग आठ किलोमीटर दूर पर अद्भुत झरने का नज़ारा है। यह भी चारों तरफ लंबे पहाड़ों से घिरा है। इस जगह से सूर्योदय व सूर्यास्त का नज़ारा बेहद अद्भुत रहता है। दलदली, इस जगह में स्पंजी जमीन आपको प्रकृति के और करीब ले आती है। यहाँ लगभग तीन एकड़ जमीन ऐसी है जो काफ़ी नर्म है और इस पर कूदने पर ऐसा प्रतीत होता है कि धरती हिल रही है। मैनपाट पहुंचने वाले सैलानी उछल कूद का भरपूर मजा लेते हैं। वैज्ञानिकों का कहना है कि पृथ्वी के आंतरिक दबाव और पोर स्पेस के में सॉलिड के बजाय पानी भरे होने के कारण यह स्थान दलदली और स्पंजी लगती है। जब भी कोई व्यक्ति इस स्थान पर कूदता है तो जमीन दब जाती है और फिर वापस अपने पुराने स्वरूप में आ जाती है।
बुद्धिस्ट टेम्पल्स मैनपाट की एक खूबी और है कि उन्नीस सौ बावन में तिब्बती लोगों को शरणार्थी के रूप में यहाँ बसाया गया था, इसलिए इसे छोटा तिब्बत नाम से भी जाना जाता है। तिब्बती धर्मगुरु दलाई लामा यहाँ दो बार आ चुके हैं। इस तिब्बती कैंप क्षेत्र के दस बौद्ध मंदिर हैं जिनमें मन को बहुत शांति मिलती है। यह जगह ढाकपो जैसे कई खूबसूरत मठों का भी घर है। अगर मैनपाट घूमने आ रहे हैं तो यहाँ ज़रूर आएँ और अगर आपकी किस्मत अच्छी रही तो हो सकता है कि आप एक तिब्बती शादी में शामिल भी हो सके। यह कालीन और पामेरियन कुत्तों के लिए भी प्रसिद्ध है। उल्टा पानी मैनपाट आने वाले सैलानियों के आकर्षण का एक कारण उल्टा पानी भी है। यह एक ऐसी जगह है जहां पानी का बहाव नीचे की बजाय ऊपर की ओर यानी ऊंचाई की तरफ है। इस स्थान पर अगर आप अपनी गाड़ी को न्यूट्रल में खड़ी करते हैं तो अपने आप 110 मीटर तक वह पहाड़ी की ओर चली जाती है। एडवेंचर स्पोर्ट्स व बर्ड वॉचिंग यहाँ से कुछ दूरी पर जंगल व वन मंडल द्वारा संरक्षित खूबसूरत जगह हैं जहाँ पैराग्लाइडिंग के लिए भी कई सारे विकल्प हैं और भी कई एडवेंचर स्पोर्ट्स की शुरुआत हो गई है। मैनपाट में कहाँ ठहरे? हालांकि नई सड़क बनने के चलते यहाँ कई सारे ठहरने के ऑप्शन खुल गए हैं, लेकिन यहाँ रहने के लिए सबसे मशहूर जगह टाइगर फॉल रिजॉर्ट है, जो पहाड़ियों के बीच बनी एक सुंदर प्रॉपर्टी है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ टूरिज्म विभाग के सरकारी गेस्ट हाउस, अन्य खूबसूरत रिसोर्ट, प्राइवेट गेस्ट हाउस व धर्मशालाएं हैं। मैनपाट कैसे पहुंचे? हवाई यात्रा द्वारा सबसे नज़दीकी हवाई अड्डा रायपुर में है, जो यहाँ से 350 किलोमीटर की दूरी पर है। एयरपोर्ट से मैनपाट पहुँचने के लिए आप राज्य परिवहन की बस ले सकते हैं या प्राइवेट गाड़ी किराए पर ले सकते हैं। रेल द्वारा रायगढ़, जो मैनपाट से 178 किलोमीटर दूर और Ambikapur जो यहाँ से 80 किलोमीटर दूर है, मैनपाट के नज़दीकी सबसे बड़े रेलवे स्टेशन हैं। सड़क द्वारा यहाँ रायपुर से आसानी से पहुँचा जा सकता है, जो भारत के अन्य सभी प्रमुख शहरों से जुड़ा हुआ है।
Ambikapur से मैनपाट जाने के लिए दो रास्ते हैं। पहला रास्ता Ambikapur सीतापुर रोड से होकर जाता है और दूसरा ग्राम दरिया हवाई पट्टी से होते हुए मैनपाट तक का 50 किलोमीटर का सफ़र है। नवानगर की तराई से मैनपाट पहुंचने के लिए चकाचक सड़कें बनाई गई हैं। इस सड़क से मैनपाट पहाड़ी का सफ़र बेहद रोमांचक है। पहाड़ के सीने को चीरते हुए टेढ़ा मेढ़ा रास्ता ऊंचाई की ओर ले जाता है। ऊंचाई से नीचे वादियों का दृश्य देखने लायक होता है। यह छत्तीसगढ़ की ऐसी अद्भुत जगह है जो प्रकृति प्रेमियों व पर्यटकों का मन मोह लेगी।